और छे महीने की ट्रेणिंग में अगर आप हिंदुस्तान के जलान को यूद में बेज रहे हों तो आप उसके साथ अन्याइक लगे हों क्योंकि जब वो जाएगा जब वो यूद में जाएगा छे महीने की ट्रेणिंग में बाद और उसके दूसरी तरफ चैना के जवान को साथ आट-दस सार की ट्रेणिंग होगी तो नतीजह आप सबको माद लोगा कि हिंदुस्तान के एक सर्विस्मेंट ने कुछ पता है तूसरी बात पता है कि आप पहले आर्मी में किसी को भेजते थे वो जिन्देगी पर सर्विस करता है वापिस से को समाच में आता है गाओं में तो वो गाओं को समाच को रास्ता देख सकता है मतलब उसमें वजन होता है आप जानते हो आपके दाओं में जो एक सर्विस्में होते है उनमें वजन होता है होता है नहीं होता है क्यूंकि 15-20 साल उन्होंने अपनी जिन्दगी के देश को दिये, इसलिए उनमें बजन होता है, और उस बजन से समाज का पाइड़ा होता है.